हेलो गाइस, मेरा नाम है Krishna. आज के इस video में मैं auto tune के बारे में बात करने वाला हूँ और कैसे आप आम, कुछ हद तक एक्स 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 टेन थाउजेंड के जैसा साउंड कर सकते हैं और इसी इफ़ेक्ट को ज़्यादा हार्श करके आप लिल उज़ी वर्ट या फिर आ, बहुत सारे आर्टिस्ट हैं जो auto tune use करते हैं उनके जैसे साउंड कर सकते हैं। लेकिन मैं इसमें बेसिक सेटिंग्स बताऊंगा, एडवांस में भी हम लोग जाएंगे, लेकिन फ़िलहाल मैं इस प्रोजेक्ट पे मैंने जो सेटिंग्स यूज़ किया है वो मैं आपको दिखाऊंगा। और इसमें इतने टाइम तक मैं video नहीं बना पा रहा था क्योंकि जैसे कि आपको पता है, अगर आप instagram पर मुझे फॉलो नहीं करते तो आप बहुत बड़े घाटे में हो, क्योंकि मैं फ्री में mixing करके दे रहा था आ, ये दस दिनों तक। तो गाइज़ ये है मेरा प्रोजेक्ट और इसके अंदर मैं आप लोगों को पहले ये मैंने सब कंसोलिडेट किया है क्योंकि मेरा CPU वो सब हैंडल नहीं कर सकता। पहले हम लोग गाने को सुन लेते हैं, फिर आगे बात करते हैं।
छोड़े मैंने सबसे सारे तेरे लिए किया मैंने वेट this किया जैसे मैंने दो तीन मैंने खाए प्यार सारे दिन yeah waste just नहीं way कभी नहीं हूँ मैं कोई सका जैसे सोया ही नहीं यार सोया नहीं मैं चार दिन से लड़ा नहीं मैं यार कैसे ooh ooh ooh. This doesn't even change a thing. You can't even touch my ring when I got a diamond ring. You be ugly on my mind. I be thinking about you, king, yeah. Be my queen and ride this ship. You can't uh, even touch me in the this, yeah. Got a new plan and I call it basic. That bitch was so bad, thought he lazy. You already know the money that we have, all the memories that we down in the stay. Flowing down the drain, you can even touch my train.
तो इसमें मैंने क्या प्रोसेसिंग किया वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो शायद ये जो है वो है मेरा मेन वोकल I guess. नहीं, ये बीट है, ये है मेन वोकल। हम्म, तो मैंने इसमें तीन लेयर्स बनाए थे। ये वाला मेन है,
ये किया मैंने वेस्ट जब नहीं वे कभी नहीं हूँ मैं कोई सका जैसे सोया ही नहीं यार।
<laughs> तो ये विदाउट auto tune है और ये विथ auto tune ऐसा साउंड करता है।
Waste जब नहीं वे कभी नहीं हूँ मैं कोई सका जैसे सोया ही नहीं यार। सोया नहीं मैं चार दिन से लड़ा नहीं मैं यार।
कैसे?
तो अब जैसे कि सुन सकते हो कि <laughs> बहुत लैग हो रहा है, पर आपको एक आइडिया मिल गया कि इफ़ेक्ट्स ऑन करने के बाद ये कैसा साउंड करता है। तो मैं अपनी इफ़ेक्ट चैन आपको बताऊंगा। तो ये तो मतलब बेसिक चीज़ें हैं, ई क्यू और ये मैंने यहाँ पे गेट डाला है, कंप्रेस किया है। तो मेन यहाँ पे auto tune क्या है। अगर आप लोगों को ई क्यू Compression वगैरह के बारे में जानना है तो मैंने पहले वीडियोस में बना चुका हूँ, मैं इसमें वापस से वो सब नहीं बताऊँगा क्योंकि सेम इन्फॉर्मेशन वापस बता के और आपका टाइम वेस्ट करके और video लंबा करके कोई मतलब नहीं है। तो अगर आप नए हैं तो अब भी subscribe कीजिए क्योंकि ब्रो अपन बहुत सारे अच्छे काम करने वाले हैं और मैं चाहता हूँ कि आ, आप और हम साथ में रहे जर्नी में, समझ रहे हो। तो मैंने ये बीट जी शार्प माइनर में बनाई थी, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे की सिलेक्ट कर ली जी शार्प और स्केल यहाँ पे माइनर सिलेक्ट कर लिया और मैंने यहाँ पे सोप्रानो रखा आ, क्योंकि वही होता है, मेरी आवाज़ थोड़ी ऊंची है तो ये सही था। और अगर आप लड़की वगैरह कोई है तो आप एल्टो टेन और यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपकी आवाज़ बहुत ये मतलब गाते टाइम ऐसी आपकी आवाज़ डिवाइन वगैरह जैसी, तो लो मेल कीजिए। और इंस्ट्रूमेंट तो ये तो तब होता है जब समझ लीजिए आपने गिटार या फ्लूट बजाई तो उसको आपको पिच में लाना है कुछ कुछ पार्ट्स, तो आप इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर सकते हैं। पर यहाँ पे जो दिया है उसके ऊपर यकीन मत कीजिए, ज़रूरी नहीं है कि आपकी ऊंची आवाज़ है तो आप सोप्रानो ही यूज़ करोगे, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, लो मेल यूज़ करके। मतलब अपना मेन गोल ये है कि आवाज़ अच्छी सुनाई देनी चाहिए और पिच करेक्शन हो जाना चाहिए, ठीक है। तो अब इसमें ये होने के बाद जो कीज़ है वो ऑलरेडी हाईलाइट हो चुकी थी और ये करेक्ट कीज़ है। अगर आपको ऐसा लगता है कि इसमें से कोई की आपको नहीं चाहिए तो आप उसको डिसेबल कर सकते हो, लेकिन मुझे तो ये सब की चाहिए थी क्योंकि मेरे मैंने प्रॉपर स्केल में ये बीट बनाई थी और गा, मैं गाता भी ठीक हूँ। तो फिर मैंने यहाँ पे रिट्यून स्पीड 21 रखी क्योंकि मुझे लगा कि अगर मैं मतलब 20 के आ, नीचे जाते हैं अपन, 20 15, मतलब नॉर्मल 15 और 20 ही होता है जो प्रोफेशनल सिंगर्स होते हैं जैसे रिहाना या फिर वो मतलब जो ऊंचा गाते हैं वो लोग 15 20 रखते हैं। ट्रेविस स्कॉट 10 या 5 रखता होगा। आ, वो तो डिपेंड करता है कि आपकी आवाज़ कैसी है। तो मेरी आवाज़ के लिए मुझे 21 एक सही लगा क्योंकि इसमें मैं जो साउंड के लिए जा रहा था, मतलब मुझे वो लगा ले तू लिपस्टिक वो गाना है उस उसमें तो बहुत ज़्यादा हार्श auto tune है, तो वो कुछ 5 या 4 के रिट्यून स्पीड पे या फिर हो सकता है 0 के रिट्यून स्पीड पे होगा, तो वो मुझे नहीं चाहिए था। मुझे चाहिए था सटल पिच करेक्शन जिसमें मैं कहीं कहीं ऑफ की जा रहा हूँ वो करेक्ट होना चाहिए बस। तो इसलिए मैंने 21 रखा। और ह्यूमनाइज मैंने फाइव रखा तो ह्यूमनाइज से क्या होता है, जैसे अगर आपने ज़्यादा इसको रिट्यून स्पीड को ज़्यादा बढ़ा दिया तो आप ह्यूमनाइज को थोड़ा बढ़ा देंगे तो आ, ऐसा पिच ग्लाइड्स सडन नहीं होंगे, मतलब इधर से ऐसा नहीं होगा, समझ रहे हो कैसा होगा, ऐसा ग्लाइड होके जाएगा, मतलब थोड़ा ऐसा लगे कि हाँ इंसान ने गाया है। तो बस आ, और मैंने यहाँ पे ट्रिगर मोड मोमेंटरी रखा है और बस मतलब ये तो सब बाकी सब तो डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स ही है। मिक्स 100 रखा है, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने रिट्यून स्पीड ज़्यादा की है तो आप यहाँ से मिक्स कम कर सकते हैं और आपकी ओरिजिनल आवाज़ और auto tune वाली आवाज़ के बीच में आप देख सकते हैं वेट ड्राई कैसा है, सिग्नल कैसा आपको चाहिए, ठीक है। तो यही था मेरा auto tune का सेटिंग। अब बात करते हैं कि सिर्फ auto tune लगा के आपका वोकल अच्छा नहीं होगा, आपको उसके साथ बस वगैरह भी आ, मतलब रिवर्ब डिले वगैरह भी डालना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ से इसको राउट किया, यहाँ पे मैंने एक रिवर्ब डाला है, यहाँ पे डिले और यहाँ पे एक फ्लैंजर डाला है। तो बात करते हैं रिवर्ब की। ये वाला विंटेज वर्ब है, ये दिखने में अच्छा है, आप फ्रूटी का भी यूज़ कर सकते हो, ये फ्रूटी का भी सही है, इसमें अच्छे प्रीसेट्स भी है। लार्ज हॉल कर दीजिए और ड्राई को एकदम नीचे कर दीजिए तो भी वैसी ही आ, थोड़ी सी आ जाएगी, मतलब सेम इफ़ेक्ट ही आ जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं। आप डीके और बाकी सब की कंट्रोल कर सकते हैं। और बेसिकली आपको वो सेटिंग्स डायल करने हैं जो आपके वोकल के लिए और जो आपने सोचा है कि हाँ मुझे ये वाला इफ़ेक्ट चाहिए, आपको ट्रेविस स्कॉट इफ़ेक्ट चाहिए तो आप वेट पूरा बढ़ा दीजिए, मतलब उसके हिसाब से आप डायल इन कीजिए। ये टोटली आपके ऊपर है कि आप क्या करते हो, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि डिले है तो डिले में मैंने अपने सेटिंग्स रखे हैं, ये वेट मैंने आधा रखा है, ड्राई एकदम कम कर दिया है, और मैंने यहाँ पे फोर्थ जो टाइम है शायद वन बाई फोर बोलते हैं इसको, शायद मेरे को पता नहीं, देखते हैं। आ, हाँ उस पर मैंने रखा है और टेम्पो सिंक किया है, और स्टीरियो मोड पे रखा था, और यहाँ पे लो पास फिल्टर जो फीडबैक है उसका भी मैंने लेवल फिफ्टी कुछ रखा है। <clears throat> तो ये भी सेटिंग्स आपके ऊपर है, आप फुल वेट कर सकते हो तो आपको ज़्यादा बड़ा वोकल मिलेगा, पर वो मुझे लगा कि बहुत ज़्यादा हो गया है इसलिए मैंने कम किया। और फिर बात करते हैं फ्लैंजर की। तो इस फ्लैंजर में मैंने डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स पे रखा था और सिर्फ फेज़ मैंने 124 डिग्रीज़ पे किया था, और और डैम्प मैंने शायद चेंज किया है, पर ये भी आप अपने हिसाब से डायल कीजिए।
और बस इतना ही किया था मैंने। और मेन जो वोकल प्रोसेसिंग है, तो यहाँ पे जब आप रिवर्ब वगैरह सेंड कर रहे हो तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने पूरा उसको नहीं भेजा है, मैंने उसको थोड़ा ही भेजा है, मतलब अराउंड कितना ही है, फोर्टी फाइव परसेंट कुछ होगा। तो मैंने उतना ही रखा है जितना कि ज़रूरी था। फालतू का इफ़ेक्ट्स डाल के गाने की वाट मत लगाओ, समझ रहे हो। अच्छा इफ़ेक्ट डालो, क्लीन कर रखो गाने को। और मैं मुझे जैसा चाहिए था वैसा ये साउंड कर रहा था, तो मैंने बोला कि ठीक है, इतना काफ़ी है, ज़्यादा नहीं करते हैं अपन। और ये गाना मैंने स्पेसिफिकली आपके लिए बनाया है, मतलब ये tutorial बनाने के लिए, क्योंकि मैं दूसरे आर्टिस्ट का यूज़ नहीं कर सकता, वो लोग अलाउड नहीं करते हैं और रिलीज़ होने के पहले वगैरह। तो अभी बात करते हैं मेरे चेन की, तो आप देख सकते हैं EQ है, फिर एक गेट है, उसके बाद कंप्रेशन है, auto tune है, फिर डीएस, फिर बाद में थोड़ा और मैंने EQ किया है, फिर से एक डीएस किया है और लास्ट में एक और कंप्रेसर यूज़ किया है। आप यहाँ पे सभी स्टॉक प्लगइन यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास डीएसआर नहीं है तो आप जा सकते हैं मैक्सिमस में, और यहाँ पे अच्छे अच्छे बहुत सॉलिड सॉलिड, तो आप डीएसआर नैरो बैंड या स्प्लिट बैंड यूज़ करके भी सेम इफ़ेक्ट ला सकते हैं। और आम, आपके ऊपर है कि आप कितने क्रिएटिव है प्लगइन्स के साथ। और ऐसा कुछ नहीं है कि वो ये प्लगइन मिल गया तो मैं बहुत अच्छी बीट बना लूँगा, या ये प्लगइन मिल गया तो मैं बहुत बड़ा काम कर दूँगा, मतलब ग्रैमी जीत जाऊँगा। नहीं, ऐसा नहीं। अगर आप वो बोलते हैं ना, मतलब खुद के पास जो चीज़ है उसका वैल्यू नहीं कर रहे हो, आप दूसरे का देख रहे हो। मतलब खुद के पास जो क्वालिटीज़ हैं, खुद के पास जो प्लगइन्स है उन पे काम कीजिए, दूसरे क्या कर रहे हैं वो मत देखो। दूसरे कुछ भी करते हैं यार, अपन अपने लेन में रहने का, सॉलिड काम करने का, समझ रहे हैं भाई लोग। तो आ, और बस आज के लिए इतना ही। मैं ये बोलूँगा कि अगर आप subscribe नहीं है तो subscribe कीजिए, क्योंकि गाइज आप लोग मुझे मोटिवेट करते हो, मतलब इतने सारे अपने सब्सक्राइबर्स हो गए और जल्दी मैं फ्री बीट भी दूंगा आप लोगों को। उसके लिए आपको सिर्फ करना है कि मैं इतना करना है कि मेरा जो बीट का चैनल है उसको subscribe करना है, तो उस पर 500 होते ही मैं एक free for profit beat use डालूंगा, अपलोड करूंगा। वो आप बीट किधर भी यूज़ कीजिए, उससे पैसे कमाए, मोनेटाइज कीजिए, कॉपीराइट वगैरह कुछ नहीं आएगा। और instagram पे मुझे फॉलो कीजिए अगर आपको बीट चाहिए तो, वो भी मैं 500 सब्सक्राइबर्स के बाद में दूंगा, पहले कुछ नहीं दूंगा। मतलब तुम लोग को मैं <laughs> तुम लोग को मैं कितना यार फ्री में दे रहा हूँ और तुम लोग मेरा चैनल नहीं subscribe कर रहे हो, मतलब क्या क्या ही कर सकते हैं, क्या ही बोलने का तुम लोग को। और जो subscribe कर रहे हैं उनको बहुत सारा प्यार। ठीक है, बाय।